सिर्फ एक राजनेतिक दल के खिलाफ नहीं लड़ी थी ये चुनाओ हम PGP, एक राजनेतिक दल हिंदुस्तान के इंस्टिटूशन्स हिंदुस्तान का जो पूरा गवर्णन्स का स्ट्रक्चर है इंटेलिजन्स एजन्सीज, CBI, ED, ये सब आधी जुडिशरी, इन सब के खिलाफ हम लड़े थे क्योंकि इन सब संस्थाओं को, इन सब इंस्टिटूशन्स को नरेंद्र मोदी जी ने और अमिट शाह जी ने कैप्चर करा, धमकाया, डराया पर इसकी तो मैं बात करता रहता हूँ आपको मतलब काफी बार कहा है कि आपका भी रोल रहना चाहिए और उस रोल को काफी लोगों ने किया, काफी लोगों ने खुल के किया, काफी लोगों ने छुप के किया और आपके एमोशन्स कहां थे हमें मालूम है लड़ाई समविधान को बचाने की थी, Constitution को बचाने की थी और मैं आपको सच बताऊँ, तो मेरे माइंड में था पहले से, जब इन्हों ने हमारा बैंक अकाउंट कैंसल किया, जब चीफ मिनिस्टर्स को जेल में डाला, पार्टियां तोरी, मेरे माइंड में था कि हिंदुस्तान की जनता, अपने समविधान के लिए, एक साथ खड़ी होके लड़ जाएगी, और ये सच साबित हुआ, मुझे में भरोसा था, और मैं हिंदुस्तान की जनता से, इंडिया गटबंदन के पार्टनर्स से, कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सब नेताओं और बबर शेर कार्यकरताओं से, दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ, आपने सविधान को बचाने का पहला और सबसे बड़ा कदम ले लिया है, कॉंग्रेस पार्टी, कॉंग्रेस पार्टी ने इस चुनाओं में, कॉंग्रेस पार्टी के सब नेताओं ने, दो तीन चीजें की, सबसे पहले हमने इंडिया गटबंदन के पार्टनर्स की रिस्पेक्ट की, कि उनकी जो विशिस थी, उनको हमने साथ लिया और आपने देखा होगा, कि जहां भी गटबंदन लड़ा, हम एक होके लड़े, दूसरी बात, कॉंग्रेस पार्टी ने क्लैरिटी से हिंदुस्तान को एक निया विजिन दे दिया है, प्रो पूर विजिन, प्रो प्रोड़क्शन विजिन हिंदुस्तान को इंडिया गटबंदन ने साफ दे दिया है, यह जो हमारा परफॉर्मन्स हुआ है, इंडिया गटबंदन का परफॉर्मन्स हुआ है, इसके पीछे Constitution, जो Reservation पर BJP ने आकरमन किया, गरीबी, अदानी जी के आपने Stocks तो देखे होंगे, देखें, देखें हैं उ Stocks, उनके, तो बड़ी Interesting बात है, जनता अदानी जी को मोदी जी से directly correlate कर रही है, मोदी जी की हार होती है, Stock Market कहता है, भाई आप मोदी जी गए तो अदानी जी गए, मतलब डिरेक्ट रिलेशन्शिप है, करॉप्शन की रिलेशन्शिप है, और देख ने नरेंदर मोदी जी को साफ कह दिया है, की हम आपको नहीं चाते हैं, and this is the main thing that this election has said, the country has unanimously and clearly stated, we do not want Mr. Narendra Modi and Mr. Amit Shah to be involved in the running of this country, we do not like the way they have run this country, we do not appreciate the way they have attacked the constitution, we do not appreciate the way they have run this country for the last 10 years, so that is a huge message to Mr. Narendra Modi, I would like to thank everybody who has participated in this election, I am extremely proud of the people of India, I am extremely proud of the people who have resisted this onslaught on the constitution, और अन्त में मैं आपको कह दूँ कि इसको बचाने का काम, हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोगों ने किया है, सबसे गरीब लोगों ने किया है, मजदूरों ने किया है, किसानों ने किया है, गलेतों ने किया है, आदिवासियों ने किया है, पिछणों ने किया है, इन लोगों ने इस Constitution को बचाया है, इस Constitution ये Constitution देश की अवाज है, बहुत सारे लोग ने इसको नहीं बचाया, छुप रहे गए थे, मगर हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोग, सबसे कमजोर लोग खड़े हो गए और उन्हो करना चाहता हूं, उनसे कहना चाहता हूं कि Congress Party आपके साथ खड़ी है, जो हमने आपको वाइदे किये थे, हम वो वाइदे आपके लिए पूरे करेंगे, जाती जनगरना, महलक्ष्मी, ये हमारे वाइदे हैं, धन्यवाद, शुक्रिया राउल जी, अभी तीन चार्स स्वा सिर्फ हम लेंगे, एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट, शांत हो जाईए, प्रीज, शांत हो जाईए, एक मिनिट, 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 श और ए एक मिनट गरके घल्ली आपका चाहर पांच सावाल लेंगे एक मिनेट एक मिनेट एक एक करके चिलाइये गामथ प्रीस चिलाइये माथ सट्टि एक भार्ते है जल्ली गुर्वी प्रिह एंदी प confident इंदे में त एंदे हिए और भी उन प्रिट पार्ट voc इंदे और इंद टेजी पार्टूड कुछू ऑडी इंदे और टूमी अटर्टेश्ड हुड्ज है इन एंदे एंदी इंदेज से इंदे नियू आग्पयाम की इंदे उन एंदे जाएंट to have a meeting with our partners, the India Alliance partners. I believe that meeting is tomorrow and these questions will be raised there and they will be answered there. We respect our Alliance partners and we are not going to make statements in the press without asking them their opinion. Sir, you say you are saying that it is a horrible victory for the death of India. If you are in the UPS and the government, you don't do this before, because the number is the India Alliance and India Alliance. If you are not doing this before, then how will you come back to their rights for their success? आप आएंगे वोई वोई सवाल आप मतलब दूसरे तरीके से पूछ रहे हो कल डिसाइड होगा इंडिया गड़बंधन की मीटिंग है कल हमारा लाइन्स डिसाइड करेगा बड़ी फाइन लाइन है तो जो इंडिया गड़बंधन डिसाइड करेगा उस पे हम एक्शन सर खरगे साथ भी आपसे पूछना चाहते थे कि यहां पे बीजेपी में जश्न हो रहा है और उनके साथ से एंडिये को मिजॉरिटी मार्क से उपर मिला है तो एंडिये सरकार बना रही है तो यहां पे क्या आपको लगता है कि आपने का नेतिक अधार पे प्रधानमंती नरेंद मोदी को नहीं बने रहना चाहिए क्या आपको लगता है कि बीजेपी में भी खेमे बंदी होगी इसको लेके और क्या खुद नरेंद मोदी को यह फैसला लेना चाहिए देखिए अभी राहूल गांदी जी ने आपके सामने स्पस्ट किया जब तक हम अपने अलाइंस पार्टनर से बात नहीं करेंगे और जो नए पार्टनर हमको जुड़ने वाले हैं उनसे भी किस तरीके से हम बात करके अपने को मिजॉर्टी बना सकते हैं वो देखिएंगे सारे स्टैटेजी अकर यही मैं बोलूंगा फिर मोदी जी हुशार हो जाएंगे इसलिए जराम जी, जराम जी, जराम जी, जराम जी, जराम जी, जराम जी, सर्थ, राउल जी, खर्गे साब ने का कि हम जनादेश को सुईकार करते हैं, जनादेश इंडिया गडबंधन के लिए क्या है, विपक्ष में बैठने के लिए या सरकार बनाने की कोशिश करने के लिए, और आप दोनों सीटों से जीते हैं, बधाई, आप कौन सी सीट रखने वाले हैं? नहीं, सब दोनों सीटों से जीता हूँ और राइबरेली और वाइनार के जो वोटर्स हैं, उनका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ. अब डिसाइड करना है कौन सी सीट पे मैं रहूंगा, थोड़ा पूछूंगा और फिर डिसाइड करूंगा, दोनों सीटों में तो नहीं रह सकता हूँ, बट अभी डिसाइड नहीं किया है. राउल जी, भारत जोड़ो यात्रा के लिए जब आप निकले थे, तब से लेके अब तक काफी लंबी यात्रा रही, काफी बीच में उतार चड़ाओ आए, अब सव कहा कड़ा आपने चुआ है, 2009 में जब इसी तरह का मेंड़ेट आया था, तो पार्टी के अंदर दो रहा थी, एक हम विपक्ष में रहें, पार्टी मजबूत करें हैं सरकार के साथ जाए, आप सरकार के साथ जाए, 2009 में, 2009 में तो क्या बात पर निकले था, तब एक रहा थी कि आप विपक्ष की पॉलिटिक्स करके पार्टी को मजबूत करें, अब मैं पूछ रहा हूँ, अब कई सयोगी मिलने वाले हैं, मलिकार जुन खड़के का बहुत बड़ा बयान यहाँ पर सामने आया है, कई नए सयोगी मिलने वाले हैं, यह बड़ा बयान यहाँ पर प्रेस कांफरेंस में दिया है, कॉंग्रेस के अध्याक्ष मलिकार जुन खड़के ने बयान दिया है, कई नए सेयोगी मिलने वाले हैं यानि कि इंडिया गटबंदर की कल जो बैठक होनी है ये बैठक काफी महत्पूर है कई नए सेयोगी मिलने वाले हैं ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं मलिका अरजुन खळके का बहुत बड़ा बयान यहाँ पर सामने आया है ये बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं मलिका अरजुन खळके का बयान है आपर सामने आया है कई नए सेयोगी मिलने आया है राहुल का भी सरकार बनाने से इंकार नहीं है तो यहाँ पर मलिका अरजुन खळके ने यह बयान दिया है यानि कि कल जो इंडिया गटबंदन की बैठक होगी उसमें अब ये तैय होगा क्या आगे क्या करना है बीजेपी ने कहा था नहीं देखिए बीजेपी बीजेपी लोगों को रिस्पेक्ट नहीं करती है तमीज से बात नहीं करती है मगर किशोरीलाल शर्मा जी जो है वो 40 साल से अमेठी में कॉंग्रेस पार्टी के लिए काम कर रहे हैं और उनका अमेठी की जनता के साथ रिष्टा है शायद बीजेपी के लोगों ये बात समझ नहीं आई थी कि किशोरीलाल शर्मा जी अमेठी से बहुत क्लोसली कनेक्टिड व्यक्ति हैं और इसलिए उनकी जीत निश्चित थी और मैं उनको कंग्रेचुलेट करना चाहता हूँ कि अच्छी तरह वो जीते हैं और उनको बारे में ये कहना कि वो पियें हैं स्टनों हैं ये बिल्कुल गल्त है ये उफेंसिव है ये नहीं कहना चाहिए राहुल जी मैं मोहित हूँ न्यूज निशन से आपने एक बात बोली जो मैं इसके जवाब देना चाहता हूँ देखिए यूपी की जनता से मैं कहना चाहता हूँ आपसे ज़ादा पुलिटिकल विजडम मतलब आपने कमाल करके दिखा दिया यूपी के जनता ने कमाल करके दिखा दिया नहीं नहीं बहुत सारे स्टेट्स ने कमाल करके दिखाया मगर बीजी यूपी ने हिंदुस्दान की राजनेती समझ कर Constitution पर खत्रा समझ कर उत्तर प्रदेश ने Constitution की रक्षा किये और मैं सब स्टेट्स का धन्यवाद करना चाहता हूँ मगर उत्तर प्रदेश को मैं स्पेशल कहना चाहता हूँ आपने Congress Party का India करबंदन का समर्थन किया बहुत बहुत धन्यवाद राहुल जी राहुल जी आखरी सवार और इसमें यूपी में एक और बाद मैं बोल देता हूँ एक और बाद यूपी के बाद में बोल देता हूँ इसमें मेरी बेन प्रियंका गांधी का भी काम है तो यहां पीछे चुपी होई है रहुल जी शुक्रिया साथियों शुक्रिया हो गया प्रसर रहुल जी रहुल जी प्रेस कॉन्फरेंस में आप सुन रहे थे पत्रकारों के सवालों के जवाब भी यहाँ पार राहुल गांदी दे रहे थे और प्रेस कॉन्फरेंस यहाँ पर खत्म हो गई है राहुल गांदी रहे किस तरीके से तमाम सवालों के यहाँ पर जवाब दिये और साथ की साथ ये भी बताया कि कल इंडिया गटपंदन की जो बैठक है उसमें जो इंडिया गटपंदन के बाकी सभी दल है उनके साथ चर्चा की जाएगी और उस पर राहूल गांदी का बायान सामने आया है बीजेपी ने सबको डराया धमकाया ये बात राहूल गांदी ने कहिए हमारी रलाई सम्विधान बचाने के लिए मुझे जनता और गटबंडन साती पर भरोसा था ये बात राहूल गांदी ने कही हमारे कार रखरता बबर्शेर सर आपके कह रहे हैं कि ये हिंदुस्तान के गरीब की जीत है समिधान बचाने की जीत है तो अगर आप लोग विपक्ष में बैठते हैं और सरकार बनाने की पहल नहीं करते हैं तो अगर पहल नहीं करते हैं तो कैसे उनको आप जो है आगे उनका हग दिलाने के लिए आगे आपाएंगे वोई सवाल आप मतलब दूसरे तरीके से पूछ रहे हो कल डिसाइड होगा इंडिया गडबंधन की मीटिंग है कल हमारा लाइन डिसाइड करेगा बड़ी फाइन लाइन है तो जो इंडिया गडबंधन डिसाइड करेगा उस पे हम अच्छन लेंगे तो मुलिकार जुन खड़के का बड़ा बयान सामने आया कई नए से होगी मिलने वाले हैं ये बड़ा बयान यहाँ पर राहुल काभी सरकार बनाने से इंकार नहीं है यानि गड़बंदन की बैठक के बाद अगला कदम यहाँ पर रते किया जाएगा तो बड़ी खबार यहाँ पर अब आपको बता रहे हैं अगला कदम यहाँ पर रते किया जाएगा ये बात कह रहे हैं राहुल काभी सरकार बनाने से इंकार नहीं है कल इंडिया गड़बंदन की बैठक है और उसके बाद यहाँ पर रते किया जाएगा देखिए अभी राहूल गांदी जी ने आपके सामने स्पस्ट किया जब तक हम अपने अलाइंस पार्टनर से बात नहीं करेंगे और जो नए पार्टनर हमको जुड़ने वाले हैं उनसे भी किस तरीके से हम बात करके अपने को मिजॉर्टी बना सकते हैं वो देखेंगे सारे स्टैटेजी अगर यही मैं बोलूँगा फिर मोदी जी हुशार हो जाएंगे इसलिए अपने तो मलिकार जुन खड़के का बहुत बड़ा बयान यहां पर सामने आया कई नए से होगी मिलने वाले हैं यह बयान यहां पर दिया गया है राहूल का भी सरकार बनाने से इंकार नहीं है यानि कि इंडिया गठबंदन की कल जो बैठक होनी है वो बैठक काफी महत्पूर है और इस बैठक के बाद ही यह तैह होगा कि आकर किस किस को इंडिया गठबंदन में लाया जाता है किस-किस को अपने पाले मिलाने की कोशिश करती है इंडिया का ठपनन और किये यहाँ पर संकेत मलिकार जुन खड़क्योर साथ की साथ राहूल गांधी ने यहाँ पर दे दिये हैं